हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं sun is the source of all energy? Sun को क्यों सभी एनर्जी का स्रोत माना जाता है? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में संक्षिप्त रूप से चर्चा करेंगे। दोस्तों, मैं नितेश और मैं अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारा सन एवरीडे बहुत अधिक मात्रा में एनर्जी का उत्सर्जन करता है, जिसे सोलर एनर्जी कहते हैं। इसी एनर्जी के चलते हमारा अर्थ पर एक संतुलन बना रहता है। दोस्तों, सन हमारे सोलर सिस्टम में एनर्जी का एकमात्र सोर्स है। दोस्तों, सनलाइट की वजह से पेड़ों में प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेटिक की प्रक्रिया हो पाता है, जिसके कारण पेड़ पौधा अपना भोजन बनाकर ऑक्सीजन का उत्सर्जन करते हैं, जिसके बिना हम जीवित नहीं रह सकते। दोस्तों, सनलाइट सिर्फ ह्यूमन के लिए ही नहीं बल्कि अर्थ पर सभी लिविंग थिंग यानी सजीव जंतुओं के लिए भी इम्पोर्टेंट रखता है। दोस्तों, जब सनलाइट इतना इम्पोर्टेंट है तब आप तो यह जरूर जानना चाहिए कि सन एनर्जी कैसे प्रोड्यूस होता होगा। दोस्तों, सन एनर्जी का प्रोडक्शन न्यूक्लियर फ्यूजन मेथड द्वारा होता है। दोस्तों, इस मेथड में दो हाइड्रोजन एटम आपस में रिएक्शन करके हीलियम और न्यूट्रॉन को प्रोड्यूस करते हैं और जब यह होता है तब असीमित अमाउंट में एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। दोस्तों, सन से जो ये एनर्जी मिलती है इसे रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी कहा जाता है। दोस्तों, इसका मतलब होता है कि इस एनर्जी को हम बार-बार यूज कर सकते हैं जब तक कि हमारे सोलर सिस्टम में सन मौजूद रहेगा। दोस्तों, सन अपने एनर्जी का प्रोडक्शन वैसे ही करता है जैसे अधिकतर स्टार्स अपनी एनर्जी का प्रोडक्शन करते हैं। दोस्तों, जब सन एनर्जी का प्रोडक्शन होता है तब सन के अंदर प्लाज्मा अवस्था में हाइड्रोजन और हीलियम एटम प्रेजेंट रहते हैं।